यज्ञ से जल्दी प्रसन्न होते हैं भगवान यज्ञ से, जल्दी प्रसन्न होते हैं भगवान यज्ञ से।
इस प्रकार के नारद मुनि को उन्होंने उपाय बतला दिया। श्री विष्णु भगवान जी ने मनुष्य के पापों को समाप्त कर।
हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है Manushri vlogs पर। और अभी हमारे घर पे होने वाली है पूजा। कौन से भगवान की पूजा? सत्यनारायण भगवान जी की आज हमारे घर पे पूजा होने वाली है।
आप सभी बने रहिएगा वीडियो में। पान भी रखा जाएगा ना?
हाँ जी, पान दीजिए।
सुनिए पंडित जी, इसमें तो मीठा, इसमें मीठा नहीं रखने के आटे में, इसी को परोत बोलते हैं ना, थाली में कर कर रखते हैं, पंडित रखवाते हैं थाली में के गिंदौड़ा और
इसमें नहीं, इस बारे वो अब
हाँ, वो सब चीजें चेंज हो गई अब। पंच में भी किसमें मिक्स करने हैं?
ये कार्ड कहाँ, बहुत कम साधन
साधन उतने नहीं हुआ करते थे, लेकिन भावना उस समय ज्यादा थी, अब कम है। अब साधन बढ़ गए लेकिन भावनाएं घट गई।
प्रेम था साहब, पहले प्रेम और
घंटी शंख वगैरह तो लाए होंगे आप?
कपिलो गजकर्णिकः लंबो द्रष्टविघ्नो विघ्नाशो विनायका श्रीमन्महागंगणाधिपतये नमः। ॐ महानो हि भद्रा किरीतभूयन्तु विश्वतो ऐधवदासो ऐपरिताशयुद्विदा देवानो यथा सदमिद वीर्भिः ऐसन्न प्रायुगो रक्षितारो दिवे दिवि शिवे द्वारा कल्पे वैवस्मन् मंत्रे अष्टविंशतितमे कलियुगे कलि प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भरतखंडे भरतवर्षे आर्यवर्तांतर्गते मासानां मास चतुर्मासे कुल क्षेत्रे महामासे पुण्य क्षेत्रे। ओम नमो ब्रह्मदेवाय च गौब्राह्मण हिताय जगतिताय कृष्णाय गोविंदाय नारायणाय यजमानस्य धर्म कामाक्षम सिद्ध्यर्थे। ओम वृत्तं दीक्षां दीक्षामापनोति दक्षिणां च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले अस्मिन् गंगाजल स्नानार्थ प्रतिग्रहणितां श्री गौरी गणेशाय नमः। ओम मिष्टान्नं समर्पयामि श्री गौरी गणेशाय नमः। मोदकं समर्पये श्री गौरी गणेशाय नमः। ओम पयोदधि घृतं च मधु च शर्करान्विता पंचामृत मनसा मत्कृतं परिहृतं प्रतिग्रहणिताहं श्री गौरी गणेशाय नमः। धूपं मा गृहं ओम धूपम आघ्रापयामि दीपं दर्शयामि श्री गौरी गणेशाय नमः। गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु स्म। गंगा जल स्नानं प्रतिगृह्णीतां श्री सत्यनारायणाय नमः। शर्करान्विता पंचामृतमयोनीतं प्रति स्नानं प्रतिगृह्णीता हे श्री सत्यनारायणाय नमः। ओम श्री सत्यनारायणाय नमः। ओम श्री सत्यनारायणाय नमः। ओम श्री सत्यनारायणाय नमः। ओम श्री सत्यनारायणाय नमः। पुनः जल से लगाई करिए स्नान। पुनः गंगा जलम स्नानं समर्पयामि नमः। भगवान है, देखिए कोई कितना भी पाप कर ले, ऐसे बच्चा होता है ना, वो कितना भी मिट्टी में डोल जाए, पर माता कभी भी गोदी उठाने में उसमें, आज की माता तो खैर कर देती है, वो फैशन में जब आती है ना कपड़े पहन के तो वो नहीं उठाएगी गोदी में, हाँ छोड़। पर पहली माताओं का ये जिक्र था कि बच्चा कितना ही मिट्टी में क्यों नहीं होता, वो उसे छाती से लगा लेती थी। ये उसकी दया थी, वो कभी उसकी गंदगी का नहीं करती। ये गुण केवल ईश्वर में ही होता है, ये ईश्वरीय गुण है, मानव का तो ईश्वर का दिया हुआ गुण है। तो भगवान ने सोचा कि भाई किसी कारण से मनुष्य के पाप दूर हो जाए तो अच्छा है। तब उन्होंने उपाय बतलाया कि सत्यनारायण भगवान जी का विधि पूर्वक पूजन करके, इस पूजन के दो उपाय हैं। कुछ लोग तो हर पूर्णमासी और संक्रांति को करते हैं इसको। ये चंद्रायण व्रत जो पूरे दिन का व्रत करके शाम के समय इस कथा को आप पढ़ें, ब्राह्मण से कहलवाएं, और जब चंद्रमा उदय हो तो उसे जल दें। ये नियम है इसका। और बाकी आप घर में किसी भी टाइम इसको कर सकते हैं, इसका कोई यम नियम बंधा हुआ नहीं है। कोई भी मनुष्य किसी भी दिन पूरे दिन का व्रत के सब करके शाम के समय जितने भाई बंधु हो बुलाए, उनको कथा कहलवाए, भैया भोजन नहीं है तो भोजन करवा सकते हो आप, नहीं है तो आप प्रसाद ले सकते हो है, और प्रसाद अब भगवान जी के पास रख के भोग लगा के उसको आप बांट सकते हैं।
किसी भी
ब्राह्मण को आप भोजन कराकर दक्षिणा देकर विदा करें। तो इस प्रकार का व्रत करने पर मनुष्य की संपूर्ण इच्छाएं निश्चय पूरी होती हैं। विशेष करके इस कली काल में भूमि पर मोक्ष का बस यही है सरल उपाय, सबसे सूक्ष्म उपाय है खाली पूजा, चंद्रायण व्रत। इसका गरुड़ पुराण में भी जिक्र आया है कि चंद्रायण व्रत करने से मनुष्य के पाप, देखो हम जो दुखी है ना, ये अपने पापों से हैं। अगर हमारे पास पाप नहीं रहेंगे ना तो हमारा बाल बांका नहीं हो सकता। और ये शरीर जो दिया ये भोगने के लिए दिया है, पापों की देन है ये शरीर भी, ऐसा नहीं है वरना आप मुक्त हो गए होते इसके बंधन से।
इस प्रकार के नारद मुनि को उन्होंने उपाय बतला दिया श्री विष्णु भगवान जी ने मनुष्य के पापों को समाप्त करने का। अब नारद मुनि जी आए, कालांतर में हर चीज छिप जाती है। जैसे श्रीमद् भागवत गीता, इसका उपदेश सबसे पहले विष्णु भगवान जी ने सूर्य को दिया था। जो गीता अर्जुन को सुनाई है, इस गीता का सबसे पहले उपदेश जो है सूर्य देव को दिया था, परंतु कालांतर में वो लुप्त हो गया। फिर अर्जुन को माध्यम बना के उन्होंने कुरुक्षेत्र में इस ज्ञान को दिया, गीता को। ठीक इसी प्रकार के जब नारद जी पृथ्वी पर आए, उन्होंने कुछ लोगों को बतलाया और करते करते वो भी लुप्त हो गया। पुनः भगवान जी ने सोचा कि अब मैं इस पृथ्वी को कैसे पहुंचाऊं। तो कहते हैं कि पहले समय में सुंदर काशीपुरी नगरी में एक ब्राह्मण रहता था, विरुद्ध सतानंद नाम का ब्राह्मण था वो, सतानंद नाम था उस ब्राह्मण का। तो वो जो था बहुत कर्मकांडी, अच्छे थे ब्राह्मण थे, परंतु उनके पाप ज्यादा थे, इसलिए वो बेचारे निर्धन थे, उन पर धन नहीं था। वो रोज बेचारे भिक्षा मांगते या सुदामा जी थे, भिक्षा मांगते, जो भी मिल जाए अपने परिवार का पोषण पोषण करते। इस प्रकार के भगवान तो भगवान होते हैं, उनको उस पर दया आ गई और वो एक बूढ़े ब्राह्मण का रूप बनाकर पहुंचे। और जैसे पंडित जी सुबह झोली डाल के अपने चले मांगने के लिए, वो आगे आगे के पंडित जी राम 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 राम। बोले कहाँ जा रहे हो महाराज? बोले भाई जाने क्या है, रोज का काम है, हम गरीब आदमी हैं, मांग के ले आते हैं, चार घरों को खा लेते हैं। और अपनी दशा को याद करके रोने लगे। बोले ज्यादा नहीं हो महाराज, इतना तो हो कि अपना पेट तो पाल लें। बोले कोई बात नहीं है। फिर उनसे भाई आपने मुझसे कम से कम मेरी व्यथा सुनी, आज के टाइम तो कौन सुनने बैठा है। बोले तेरी इतनी देर बाद सुनूंगा, अपना काम करूंगा, इतना टाइम कहाँ मेरे पास है, तेरी बात सुनूंगा। तो उन्होंने सुनी तो बोले देखो आपने मेरी बात सुनी है और आप मुझे विद्वान लगते हैं। वो तो भगवान थे। देखो भगवान जो होता है ना, एक चुम्बक होती है। भगवान की ये मूर्ति, तुम मंदिर क्यों जाते हो? पता है आपको मंदिर जाने का असली कारण क्या? कि
सही।
वो बेचारी फटाफट गई उसके घर, पता करा पंडित जी कहाँ है। पंडित जी से पूछा कि महाराज जी बताओ आएगा क्या क्या। उन्होंने बताया भाई कि बोले मुझ पर इतना तो है नहीं। बोले जैसा भी हो हम पूजन करेंगे भगवान सत्यदेव जी का। तो उनने भाई भीख मांगी, बेचारी ने सुबह होते भिक्षा मांग के गई, धन मिला। पंडित जी को बुलवाया घर पे कि महाराज कथा करना। जब कथा विष्णु पाप का आत्मग्नि नमः, विष्णु पाप काग्न षडल गोत्रम में प्रामुख मम समुखम प्रगटो भवामग्नि देवताय नमः स्वाहा।
बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय, यज्ञ भगवान की जय।
ओम अग्नये स्वाहा इदं अग्नये नमः। ओम इंद्राय स्वाहा इदं इंद्राय नमः। ओम सोमाय स्वाहा इदं सोमाय इदं नमः। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। इदं महामृत्युंजयाय नमः। ओम त्र्यंबक
ओम सर्वं वै पुण्यगुं स्वाहा। बोलिए यज्ञ भगवान
की जय।
स्वामी जय लक्ष्मी रमणा सत्यनारायण स्वामी सत्यनारायण स्वामी।
मनु खड़ी हो जा।
एक अलग व्यवस्था है।
तो फ्रेंड्स, आप सभी ने कथा भी सुनी और हवन भी किया हमारे साथ, तो आप सब भी प्रसाद ग्रहण कर लीजिए, क्योंकि कैसा ऐसा कहा गया है कि सत्यनारायण भगवान की कथा का जो प्रसाद होता है ना, वो इतना अलौकिक होता है, उसमें इतनी भावनात्मकता जुड़ी हुई होती है कि इस प्रसाद को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। इसी तरह से हमारी कथा का और यज्ञ का आयोजन संपन्न हुआ। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ बताइएगा ज़रूर फ्रेंड, और आप सबके यहाँ कब कथा का आयोजन हुआ है वो भी ज़रूर बताइए।
मैं यहाँ 2 साल से कोरोना चल रहा, देवी के बीच अंदर बैठ कर अपनी पूजा का तो एक लेगा शिवानी करी बुढ़िया बड़ी जान आ रही।